हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय की वर्कबुक 2023-24 के कार्यपत्रक 15 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 14 तक सभी को बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, इसका हमें उत्तर लिखना है। तो देखो, पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि इसलिए कहते हैं क्योंकि ये हमारे शरीर की जो दूसरी अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है उन सभी ग्रंथियों के हार्मोनों के स्राव को क्या करती है, प्रेरित करती है और नियंत्रित करती है। मतलब हमारे शरीर की जो अन्य ग्रंथियां हैं उनको कंट्रोल करने का काम कौन करती है, पीयूष ग्रंथि करती है। इस वजह से पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। वही हाइपोथैलेमस ग्रंथि को, कौन सी ग्रंथि को, हाइपोथैलेमस ग्रंथि को मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि कहा जाता है क्योंकि वह पीयूष ग्रंथि को भी कंट्रोल करती है। तो पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं, वही हाइपोथैलेमस को मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे। देखो, हम लिखेंगे क्योंकि पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, तो हम लिखेंगे क्योंकि, क्योंकि यह ग्रंथि, यह ग्रंथि अन्य सभी, यह ग्रंथि अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के, अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के हार्मोन स्रावण को, हार्मोन स्रावण को प्रेरित एवं क्या करती है, प्रेरित एवं नियंत्रित करती है। ठीक है, क्योंकि यह ग्रंथि अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के हार्मोन स्रावण को क्या करती है, प्रेरित एवं नियंत्रित करती है, प्रेरित एवं नियंत्रित करती है। ठीक है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। जैसे बात करूं मैं उदाहरण की, तो जैसे लिख सकते हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि द्वारा, जैसे पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित, पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित टी एच एच, कौन सा हार्मोन? टी एच एच हार्मोन। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और फुल फॉर्म क्या है? थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो क्या करती है? जो थायरोक्सिन हार्मोन की क्रियाविधि को कंट्रोल करने का काम करता है। तो जैसे पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित T H S hormone thyroid ग्रंथि को, कौन सी ग्रंथि को? थायराइड ग्रंथि को, थायराइड ग्रंथि को थायरोक्सिन बनाने के लिए क्या करता है? उत्तेजित करता है। कौन सा हार्मोन? जो आपका थायरोक्सिन हार्मोन है, इसको बनाने के लिए उत्तेजित करने वाला जो हार्मोन है वो कौन सा है? पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित टीएचएस हार्मोन। तो जैसे पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित टीएचएस हार्मोन थायराइड ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए क्या करता है? प्रेरित करता है। हार्मोन बनाने के लिए क्या करता है? प्रेरित करता है। तो जो पीयूष ग्रंथि है वो अन्य सभी ग्रंथियों के हार्मोन स्रावण को क्या करती है? प्रेरित करती है और नियंत्रित करती है। और अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों पर कंट्रोल की वजह से इसे क्या कहा जाता है? मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको उत्तर समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो दिया हुआ है आपके सामने, मानव श्वसन तंत्र के अंतर्गत नासा द्वार से वायु कूपिका तक वायु के मार्ग को रेखा चित्र द्वारा दर्शाइए। मानव श्वसन तंत्र के अंतर्गत नासा द्वार से लेकर वायु कूपिका कूपिकाओं तक जो वायु का मार्ग होता है उसको आपको चित्र के जरिए समझाना है। तो देखें, इधर मैंने अलग से इसका चित्र बता रखा है, तो देखो मैं आपको समझाता हूँ ये किसका चित्र है। ये पूरा चित्र है आपके मानव श्वसन तंत्र का। किसका चित्र है? ये चित्र है आपके मानव श्वसन तंत्र का। इसका चित्र है मानव श्वसन तंत्र का। अब यहाँ पर हमें इस नासा द्वार से लेकर कहाँ तक, इन कूपिकाओं तक वायु के मार्ग को बताना है। तो देखो ये नासा द्वार का चित्र आपको बना देना है। उसके बाद क्या आएगा? मुख गुहा, उसके बाद ग्रसनी, उसके बाद कंठ, उसके बाद ये श्वास नली, उसके बाद उपापस्ती वलय। इसके बाद आपको ये आगे वाला, ये जो आपको पिंक पिंक कलर, सॉरी ये जो पिंक नहीं, हाँ पिंक ही है, गुलाबी कलर, जो पिंक कलर का डायग्राम दिख रहा है ये वायु कूपिकाओं का ही चित्र है। तो इसमें आपको उपापस्ती वलय बनाने हैं। उसके बाद क्या बनानी है? श्वसनी।
सबसनी किसमें बटेगी? सबसनिकाओं में। और सबसनिकाएं अंत में किसमें बटेगी? कूपिका कोश के अंदर। तो ये आपको जो पिंक रंग का चित्र दिख रहा है इसको आपको बनाना है। ये क्या है आपके नासा द्वार से लेकर कूपिका मार्ग तक वायु का जो मार्ग है कूपिकाओं तक, उस मार्ग का चित्र है कि हमारे नासा द्वार से लेकर कूपिकाओं तक वायु का परिवहन कैसे होता है, इसका चित्र है आपका। ये पूरा पिंक वाला जो आपको भाग दिख रहा है ये इसी का चित्र है। इसको अगर मैं और अच्छे से दिखाऊं तो देखो यहाँ पर एक और चित्र बना हुआ है, यहाँ पर भी इसी बात को दिखाया हुआ है कि यहाँ पर देखो कंठ है, फिर यहाँ पर अपूर्ण उपास्थि में वलय है, फिर यहाँ पर श्वास नली है। श्वास नली आगे किसमें बटेगी? श्वास नली आगे सबसनी में बटेगी, सबसनियां आगे किसमें बटेगी? सबसनिकाओं में बटेगी। इस तरह लास्ट में ये क्या है? कूपिका है। तो ये पूरा चित्र आपको एक बनाना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं आपके प्रश्न संख्या तीन की। तो दूसरे वाला का चित्र बता दिया। तीसरा प्रश्न है कि स्वस्थ मनुष्य का प्रकुंचन व अनुशिथिलन दाब कितना होता है? स्वस्थ मनुष्य का प्रकुंचन दाब और आपका अनुशिथिलन दाब कितना होता है? तो हम उत्तर लिखेंगे कि जो आपका प्रकुंचन दाब है, कौन सा दाब? प्रकुंचन दाब, प्रकुंचन दाब ये कितना होता है? ये होता है आपका 120 एम एम एच जी, इसकी इकाई है। और जो अनुशिथिलन दाब है, दूसरा दाब कौन सा है आपका? अनुशिथिलन दाब। जो आपका अनुशिथिलन दाब है वो कितना होता है? वो होता है आपके 80 एम एम एच जी। कितना होता है? अस्सी एम एम एच जी। अब बात करें अगर प्रकुंचन दाब की, तो ये कहाँ पर होता है? धमनी के अंदर रक्त का जो दाब है वो कौन सा दाब होता है? प्रकुंचन। तो इसको हम लिख सकते हैं कि ये कौन सा दाब होता है? धमनी में रक्त का दाब। कहाँ पर? धमनी में जो रक्त का दाब होता है वो कौन सा होता है? वो होता है आपका प्रकुंचन दाब। वही बात करें अनुशिथिलन दाब की, ठीक है, तो जो रक्त वाहिनियों में जो रक्त दाब होता है वो होता है आपका अनुशिथिलन दाब। कहाँ पर? रक्त वाहिनियों में, रक्त वाहिनियों में जो रक्त का दाब होता है वो कौन सा होता है आपका? अनुशिथिलन दाब होता है। इसके अलावा मैं बात करूं तो जब नीले प्रकुंचन के दौरान, नीले प्रकुंचन के दौरान धमनी के अंदर रक्त का दाब, कब? नीले प्रकुंचन के दौरान, वो क्या कहलाता है? प्रकुंचन दाब। तो धमनी में रक्त का दाब कब? नीले प्रकुंचन के दौरान, नीले प्रकुंचन के दौरान वो वाला दाब क्या कहलाता है? प्रकुंचन दाब। और रक्त वाहिनियों में रक्त का दाब कब? जब धड़कनों के बीच हृदय आराम करता है। कब? रक्त वाहिनियों में रक्त का दाब जब, जब धड़कनों के बीच धड़कनों के बीच हृदय क्या करता है? हृदय आराम करता है, हृदय आराम करता है। तो उस समय का जो दाब होता है, ठीक है, वो वाला दाब क्या कहलाता है आपका? अनुशिथिलन दाब कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार दिया हुआ है, रुधिर का रंग लाल होता है जबकि लसिका रंग विहीन होती है, कारण बताओ। आप सबको पता है कि रुधिर का रंग लाल क्यों होता है, तो हम कहेंगे कि रक्त में, रक्त में आरबीसी की उपस्थिति के कारण, आरबीसी मतलब लाल रुधिर कोशिकाएं, रेड ब्लड सेल, तो रक्त में आरबीसी की उपस्थिति के कारण, रक्त में आरबीसी की उपस्थिति, रक्त में आरबीसी की उपस्थिति के कारण, रक्त में आरबीसी की उपस्थिति के कारण इसका रंग कैसा होता है? इसका रंग लाल होता है। इसका रंग क्या होता है? इसका रंग लाल होता है। यानी कह सकते हैं कि रक्त में जो हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन वर्णक होता है उसकी वजह से इसका रंग कैसा होता है? लाल। जबकि बात करें लसिका की, तो जबकि लसिका में जो आरबीसी है वो क्या होती है? अनुपस्थित होती है। जबकि लसिका में आरबीसी क्या होती है? अनुपस्थित होती है। लसिका में आरबीसी क्या होती है? लसिका में आरबीसी अनुपस्थित होती है, अतः इसका रंग कैसा होता है? रंगहीन होती है। अतः लसिका कैसी होती है? अतः लसिका रंग विहीन होती है, यानी इसका कोई रंग नहीं होता है। अतः लसिका रंग विहीन होती है। तो आपको याद रखना है कि रक्त में RBC, red blood cell, RBC की कोशिकाओं की वजह से जो रक्त का लाल रंग है वो कैसा होता है? लाल होता है, क्योंकि आरबीसी के अंदर क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन लाल रंग का वर्णक पाया जाता है, इस वजह से रक्त का रंग लाल होता है। वही बात करें लसिका की, तो लसिका के अंदर आरबीसी क्या होती है? अनुपस्थित होती है। अतः लसिका का जो रंग है वो कैसा होता है? अतः लसिका का रंग रंग विहीन होता है, उसका कोई रंग नहीं होता है। आगे बात करें प्रश्न संख्या पांच की, क्या दिया हुआ है? पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत में कौन सी रचनाएं पाई जाती है तथा उनकी क्या विशेषता होती है? पचे हुए भोजन को क्षुद्रांत यानी छोटी आंत में क्या करने के लिए, छोटी आंत में अवशोषित करने के लिए कौन सी रचना पाई जाती है और उनकी विशेषता क्या होती है? तो उस रचना का जो नाम है वो होता है आपके रसांकुर या दीर्घरोम। क्या होते हैं? रसांकुर या दीर्घरोम। ठीक है।
तो हम लिख देंगे कि क्षुद्रांत या जो छोटी आंत होती है, क्षुद्रांत अथवा छोटी आंत, उसकी जो आंतरिक भित्ति होती है या आंतरिक जो अस्तर होता है उस पर अंगुली के जैसे छोटे छोटे क्या होते हैं, प्रवर्ध होते हैं। उन प्रवर्धों को कहा जाता है रसांकुर या दीर्घरोम। ठीक है, अब तो हम लिख लेंगे कि क्षुद्रांत के पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत में अंगुली जैसे अनेक छोटे छोटे प्रवर्ध पाए जाते हैं, उन्हें कहते हैं हम रसांकुर या दीर्घरोम। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि क्षुद्रांत, क्या लिखेंगे, क्षुद्रांत के, क्षुद्रांत के आंतरिक स्तर पर, क्षुद्रांत के आंतरिक स्तर पर, क्षुद्रांत के आंतरिक स्तर पर अंगुली जैसे, अंगुली जैसे प्रवर्ध होते हैं, अंगुली जैसे क्या होते हैं, अनेक प्रवर्ध होते हैं, प्रवर्ध होते हैं, जिन्हें, जिन्हें दीर्घ रोम, जिन्हें दीर्घ रोम अथवा क्या कहते हैं, दीर्घ रोम अथवा रसांकुर, क्या कहते हैं, दीर्घ रोम अथवा रसांकुर कहते हैं। ठीक है, तो पहले प्रश्न का जवाब तो ये हो गया कि पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत में जो रचनाएं पाई जाती है उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें दीर्घ रोम या रसांकुर कहते हैं। अब इनकी विशेषता क्या होती है, तो ये क्या करते हैं, पहली विशेषता है कि ये यानी दीर्घ रोम, ये अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। ये अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को, अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को क्या कर देते हैं, अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। पहला काम तो ये करते हैं। ठीक है, दूसरा, इनमें रुधिर कोश वाहिकाओं की क्या होती है, अधिकता होती है, जो भोजन को अवशोषित करके शरीर की प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करती है। दूसरा हम लिखेंगे कि इनमें, इनमें मतलब दीर्घ रोम या रसांकुर में, इनमें रुधिर वाहिकाओं की क्या होती है, अधिकता होती है। इनमें रुधिर वाहिकाओं की क्या होती है, रुधिर वाहिकाओं की अधिकता होती है, रुधिर वाहिकाओं की अधिकता होती है, जो भोजन को अवशोषित करके, जो भोजन को अवशोषित, भोजन को अवशोषित करके शरीर की प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। शरीर की प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। ठीक है, यहाँ पर यहाँ इनका उपयोग क्या होता है, यानी कोशिकाओं के अंदर इसका उपयोग, फिर जो ये भोजन को अवशोषित करके उससे प्राप्त जो भी ऊर्जा या शर्करा होती है उसको कोशिका के अलग-अलग भागों तक पहुंचाते हैं। वहां पर इस ऊर्जा का उपयोग क्या होता है, तो वहां पर इस भोजन का जो भोजन से प्राप्त ग्लूकोज या शर्करा जो भी है उसका उपयोग ऊर्जा प्राप्त करने, नए ऊतकों का निर्माण करने और पुराने ऊतकों की मरम्मत के लिए किया जाता है। ठीक है, किसका उपयोग? भोजन के अवशोषण से जो प्राप्त पदार्थ हैं उनको शरीर की प्रत्येक कोशिका तक भेजता है कौन? आपका दीर्घरोम या रसांकुर। वहां पर इस भोजन के अवशोषण से जो प्राप्त पदार्थ हैं उनका उपयोग वहां पर किसके लिए होता है? ऊर्जा प्राप्त करने, नए ऊतकों का निर्माण करने और पुराने ऊतकों की मरम्मत के लिए किया जाता है। लेकिन हमें केवल इतना ही लिखना था कि क्षुद्रांत में उन रचनाओं का नाम क्या है, तो उन रचनाओं का नाम है दीर्घरोम या रसांकुर। उनकी विशेषता क्या है, तो ये क्षुद्रांत के अंदर अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं, साथ ही साथ इनमें रुधिर वाहिकाओं की क्या होती है, अधिकता होती है, जो भोजन को अवशोषित करके शरीर की प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। ये क्या काम है? ये मुख्य काम है आपके दीर्घ रोम अथवा रसांकुर का। तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 15 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।